नमस्कार साथियों, चिटफंड न्यूज़ चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नई साल की सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएँ। साथियों, नए साल में आपके लिए वो खुशखबरी आई है जिसका आपको कई सालों से इंतज़ार था। पीसीएल ने जो पैसे लगे हुए हैं उनके लिए आज एक अच्छी खबर है। सेबी ने एक अच्छी खबर दी है, तो चैनल से जुड़े रहें और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो लाल बटन दिखाई दे रहा है उससे सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे घंटे का निशान है उसको भी दबा दीजिए, नोटिफिकेशन ऑन हो जाएगी ताकि आगे जो भी वीडियो आएगा, जो भी सूचना आएगी मैं आप तक पहुंचा सकूं। वीडियो को लाइक करना और पूरा अंत तक देखना ताकि आपको पूरी सिचुएशन का पता चल सके। तो देखिए।
PACL लिमिटेड के निवेशकों के लिए refund justice retired R M Lodha committee के द्वारा एसएमएस और ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से रिफंड आवेदन करने की प्रक्रिया। समिति ने अभी तक जो भी पैसा प्राप्त किया है उसमें से रिफंड करने का निर्णय लिया है। PACL लिमिटेड के निवेशकों को जिनकी PACL के पास कुल बकाया राशि 2500 या उससे कम है, निवेशकों को रिफंड अनिवार्य रूप से 2500 प्रति दावा निवेशक के हिसाब से नहीं होगा। रिफंड दावों की संख्या और उपलब्ध धन के मुताबिक यथानुपात प्रोराटा दिया जाएगा। संक्षिप्त में रिफंड की प्रक्रिया। जिन निवेशकों का PACL के पास कुल बकाया राशि 2500 या उससे कम है, वह रिफंड के दावे निम्नलिखित तरीकों से भेज सकते हैं। वेबसाइट पर जानकारी अपलोड करें, SEBI committee PACL refund dot com या फिर 562632 पर एसएमएस करके। दावे के आवेदन की प्राप्ति के लिए अंतिम तिथि फरवरी 28, 2018 है। कृपया ध्यान दें कि आपका PACL आवेदन में नाम, रजिस्ट्रेशन नंबर और क्लेम की राशि आपके PACL सर्टिफिकेट के अनुसार होनी चाहिए। PACL सर्टिफिकेट में अपना नाम, रजिस्ट्रेशन नंबर और क्लेम की राशि देखने के लिए वीडियो को रेफर करें। एसएमएस के माध्यम से रिफंड अनुरोध प्रक्रिया। एसएमएस के माध्यम से रिफंड प्रक्रिया शुरू करें। चरण एक, PACL प्रमाण पत्र के अनुसार अपना नाम, फिर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और क्लेम अमाउंट भेजें। चरण दो, अपना आधार पैन नंबर दर्ज करें और अपने एसएमएस इनबॉक्स को भेजे गए लिंक पर क्लिक करके पैन या आधार कार्ड की स्कैन कॉपी अपलोड करें।
चरण तीन PACL प्रमाण पत्र की स्कैन की गई प्रतिलिपि को एसएमएस के द्वारा भेजी गई लिंक पर क्लिक करके अपलोड करें। चरण चार, बैंक खाता संख्या और आईएफएससी कोड दर्ज करें और एसएमएस के द्वारा भेजी गई लिंक पर क्लिक करके पिछले तीन लेन देन दिखाते हुए नवीनतम बैंक स्टेटमेंट की स्कैन कॉपी अपलोड करें। खाता धारक का नाम, खाता धारक का पता, बैंक खाता नंबर और आईएफएससी कोड दिखाते हुए बैंक खाता विवरण अपलोड करें। अब आप अपना PACL REFUND अपने मोबाइल फ़ोन से 562632 पर एसएमएस भेज के आसानी से क्लेम कर सकते हैं। एसएमएस भेजने के लिए अपना PACL registered name type करें। उसके बाद अपना PACL registered number type करें। उसके बाद अपनी क्लेम की राशि टाइप करें और 562632 पर भेज दें। एसएमएस भेजने के बाद आपको एक एक्नॉलेजमेंट मैसेज मिलेगा, जिसमें आपको एक PACL document upload link प्राप्त होगा। अब अपने सभी PACL documents को अपलोड और स्कैन करने के लिए PACL document link पर क्लिक करें। अब अपना आईडी प्रूफ चुनें, उदाहरण के लिए आधार कार्ड। अब अपना आधार कार्ड का नंबर डालें। और फिर सबमिट पर क्लिक करें। आधार कार्ड को स्कैन करने के लिए आधार कार्ड बटन का चयन करें। वीडियो के अनुसार आधार कार्ड को संयोजित करें और फिर सबमिट पर क्लिक करें। अन्य सहायक दस्तावेजों के लिए यही प्रक्रिया दोहराएँ। अब बैंक डिटेल्स पर क्लिक करें और अपना बैंक अकाउंट नंबर भरें। अब अपने बैंक का आईएफएससी कोड भरें।
और सबमिट पर क्लिक करें। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद डिक्लेरेशन चेकबॉक्स चुनें और सबमिट पर क्लिक करें। अब आपका आवेदन सफलतापूर्वक जमा किया जाएगा। अब आपको एसएमएस के द्वारा एक्नॉलेजमेंट मैसेज भेजा जाएगा। ऑनलाइन माध्यम से रिफंड अनुरोध प्रक्रिया, कृपया SEBI committee P A C L refund dot com पर जाएँ। चरण एक, वेब ब्राउज़र पर वेबसाइट www.sebicommitteepaclrefund.com पर जाएँ। चरण दो, उपरोक्त वेबसाइट पर उपलब्ध कराए गए फॉर्म में निम्न विवरण दर्ज करें। दावेदार निवेशक का मोबाइल नंबर, PACL प्रमाण पत्र के अनुसार दावेदार निवेशक का नाम, PACL पंजीकरण संख्या, PACL प्रमाण पत्र के अनुसार दावा किया गया राशि रुपए में, आधार संख्या या पैन नंबर, बैंक खाता संख्या और IFSC code. चरण तीन, पैन कार्ड की स्कैन की गई प्रतिलिपि अपलोड करें। चरण चार, PACL प्रमाण पत्र की स्कैन की गई प्रतिलिपि अपलोड करें। चरण पाँच, पिछले तीन लेन देन दिखाते हुए नवीनतम बैंक स्टेटमेंट की स्कैन कॉपी अपलोड करें। खाता धारक का नाम, खाता धारक का पता, बैंक खाता नंबर और IFSC दिखाते हुए बैंक खाता विवरण अपलोड करें। रिफंड के लिए SEBI committee P A C L refund dot com पर जाएं। अब अपना नाम भरें। अब अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भरें। अब अपने PACL certificate के हिसाब से क्लेम की राशि भरें। अब अपना मोबाइल नंबर डालें। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए गेट स्टार्टेड पर क्लिक करें। अब अपना आईडी प्रूफ चुनें, उदाहरण के लिए आधार कार्ड। अब अपना आधार कार्ड का नंबर डालें और सेव पर क्लिक करें।
अब अपने बैंक अकाउंट डिटेल्स भरें। अब अपना बैंक अकाउंट नंबर डालें। अब अपने बैंक का आईएफएससी कोड डालें। अब सेव पर क्लिक करें। अब वीडियो के हिसाब से अपने सभी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें। उदाहरण के लिए अपने कंप्यूटर से आधार कार्ड का डॉक्यूमेंट चुनें और अपलोड पर क्लिक करें। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद डिक्लेरेशन चेकबॉक्स चुनें, सबमिट पर क्लिक करें। अब आपका आवेदन सफलतापूर्वक जमा किया जाएगा। अब आपको एसएमएस के द्वारा एक्नॉलेजमेंट मैसेज भेजा जाएगा। PACL दावेदार निवेशक क्या करे एवं क्या ना करे? क्या करें? कृपया निम्नलिखित जानकारी भेजें। PACL प्रमाण पत्र के अनुसार निवेशक का नाम, दावेदार निवेशक का मोबाइल नंबर, PACL प्रमाण पत्र के अनुसार दावा की गई राशि रुपए में, PACL पंजीकरण संख्या, आधार संख्या या फिर पैन नंबर, बैंक खाता संख्या और IFSC code, pan card या आधार कार्ड की स्कैन की गई प्रति, पिछले तीन लेन देन को दर्शाते हुए नवीनतम बैंक स्टेटमेंट की स्कैन की गई कॉपी, खाता धारक का नाम, खाता धारक का पता, बैंक खाता नंबर और आईएफएससी कोड दिखाते हुए बैंक खाता विवरण अपलोड करें। क्या ना करें? कृपया निम्नलिखित ना भेजें। जब तक समिति से विशिष्ट सूचना न दी जाए तब तक कृपया अपना मूल PACL certificate जमा न करें। यदि PACL limited के पास आपकी कुल बकाया राशि पच्चीस सौ रुपये से अधिक है तो आपसे अनुरोध है कि रिफंड दावे को जमा न करें। कृपया ध्यान दें कि PACL के मूल प्रमाण पत्र को भेजने की विशिष्ट सूचना और भेजने का पता एसएमएस के माध्यम से सूचित किया जाएगा। PACL refund दावों की कमियों का सुधार, विसंगतियों, दावों की स्थिति। जिन निवेशकों के दावे किसी कारण संसाधित नहीं किए जा सकते हैं, उन्हें इसकी सूचना एसएमएस के माध्यम से भेजी जाएगी।
ऐसे सभी मामलों में निवेशकों को सलाह दी जाती है कि वह कमियाँ, गलतियों को ठीक करके दस्तावेजों को एसएमएस द्वारा भेजी गई लिंक पर फिर से अपलोड करें। अपने रिफंड दावे की स्थिति जानने के लिए कृपया zero four four three nine five seven one nine eight five पर कॉल करें और हैश के बाद अपना मोबाइल नंबर डालें। अब निवेशक जिनकी कुल बकाया राशि PACL limited से 2500 या उससे कम है, वह एसएमएस या ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से अपने दावे प्रस्तुत कर सकते हैं।